सामुदायिक अधिकारों और वन प्रशासन पर इस पाठ्यक्रम की दूसरी इकाई में आपका एक बार फिर स्वागत है। अब तक इस इकाई में आपने उन कानूनों के बारे में सीखा है जो सरकारों ने भारतीय वनों पर अपना नियंत्रण बनाए रखने के लिए उपयोग किए हैं। आपने उन कानूनों के बारे में भी सीखा है जिनसे यह तय होता है सरकार उन उद्देश्यों को कैसे निर्धारित करती है जिनके लिए वनों का उपयोग किया जाता है। चाहे वह उद्देश्य सीधे से जंगल की गतिविधि से जुड़ा हो, जैसे कि इमारती लकड़ी की पैदावार में सुधार करना, या वह हो जिसे हम गैर वन उद्देश्य कहते हैं, जैसे कि खदान या बाँध बनाने के लिए जंगल को काटकर साफ करना। हमने सीखा कि ये फैसले राज्य और केंद्र सरकारों की निगरानी में लिए जाते हैं। लेकिन हमने यह भी जाना कि पूरी प्रक्रिया में स्थानीय की लोगों की बात मानी जाती है। हम उन कानूनों के बारे में और ज्यादा जानेंगे जिनसे जंगलों और उनसे सटे इलाकों में रहने वाले लोगों की जरूरतों के बारे में पता चलता है और जो यह तय करते हैं कौन सा जंगल और जंगल की कौन सी जमीन का उपयोग किया जाए। लेकिन इससे पहले हमें यह जानना चाहिए कि जंगलों और आसपास के इलाकों में बसे लोग सरकार के साथ किस तरह अपनी जरूरतों के बारे में सरकारों के साथ समझौते करते हैं। अक्सर ये समझौते इस विचार से एकदम अलहदा होते हैं कि जंगलों का उपयोग कैसा हो। जैसा कि हमने इस पाठ्यक्रम के पहली इकाई में सीखा है कि अंग्रेजी हुकूमत का दृष्टिकोण था कि जंगलों का प्रशासन एक संरक्षक के तौर पर हो। इसका मतलब यह था कि सरकार पहले वन भूमि को अपने नियंत्रण लेती थी और फिर औद्योगिकरण और व्यापार के उन जमीनों का दोहन करती थी। आमतौर पर इन जमीनों का इस्तेमाल इमारती लकड़ी के लिए होता था।
Entire period starting from the British takeover of Indian forests, we see a series of social movements in response to this kind of uh, state intervention in the relationship between people and their forests.
तो अंग्रेज़ों द्वारा वनों के अधिग्रहण से शुरू होने वाले इस पूरी अवधि के दौरान जनता और उनके वनों के बीच संबंध में इस तरह के राज्य के हस्तक्षेप की प्रतिक्रिया में सामाजिक आंदोलनों की एक श्रृंखला देखते हैं।
You have, uh, as, Mad- as Ramchandra Guha has documented,
आप देख सकते हैं, जैसा कि रामचंद्र गुहा ने लिखा है 19वीं सदी और 20वीं शताब्दी के शुरुआती दौर में उत्तराखंड में बहुत ही हिंसक विरोध प्रदर्शन हुए, जहाँ लोगों ने उन वनों को अंततः जला दिया जिनका वे उपयोग और सुरक्षा करते रहे थे, क्योंकि अब इन पर अंग्रेज़ों ने कब्जा कर लिया था।
very violent protests in the late uh, 19th century and the early 20th century, uh, where people burned the forest that they were originally using and protecting the British taken it over. Subsequently, after a, a series of a series
फलस्वरूप इस प्रकार के कई लगातार विद्रोहों के बाद अंग्रेज़ों को अंततः झुकना पड़ा और विशेष रूप से कुमाऊं में उन्होंने मौजूदा भूमि राजस्व डिक्री के एक भाग के रूप में वन पंचायत विनियम पारित किया। इससे समुदाय हेतु सामुदायिक वनों पर समुदाय के नियंत्रण के लिए गुंजाइश बनी, ताकि वे वास्तव में इसे स्वयं प्रबंधित कर सकें। लेकिन ये केवल अपवाद है।
You know, in, in the Kumaon Hills, there was in fact uh, what they call the Sal Assi agreement under uh, settlement,
कुमाऊं के पहाड़ियों में वास्तव में वे एक समझौते को साल कहते थे, जिसके अंतर्गत ग्रामीणों को बेनाप ज़मीन, जो सार्वजनिक भूमि होती थी, में व्यापक साझा संपत्ति अधिकार प्राप्त थे।
under which the villagers had ex- extensive community uh, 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 common property rights in the what they called Benap Zameen, you know, which were basically common lands.
और फिर अंग्रेज़ आए और उन्होंने इन वनों को आरक्षित करना शुरू कर दिया। और उन्होंने शायद 1811 से 1816 के दौर में जब पहली बार ऐसा किया था तो बड़े पैमानों पर संघर्ष शुरू हो गए, क्योंकि सरकार ने एकाएक वन विभाग स्थापित कर दिए और इनके पुरुष वन रक्षकों ने उन महिलाओं को रोकना शुरू कर दिया जो वन की मुख्य उपयोगिता थी, जो कि चारे और घास और पत्तियाँ आदि इकट्ठा करने के लिए वनों में जाया करती थी।
There was Naap Zameen, which was the private lands, and Benap was the common lands. And then the British came and they started reserving these forests. And uh, when they did this the first time, I think it was 2011 to 2016, 17 or so, they were massive conflicts, you know, because suddenly, you know, the uh, government set up the forest department and these male forest guards started, uh, you know, preventing women who were the main users of the forest going into the forest to collect fodder and uh, grass and leaves, etc.
अतएव भयानक संघर्ष हुए और वास्तव में ग्रामीण यह देखकर अत्यंत आक्रोशित हो उठे कि महिलाओं को पुरुष रक्षकों द्वारा अपमानित किया जाता था
So there were terrible conflicts. And in fact, uh, uh, the villagers, you know, were furious, livid at their women being humiliated by these male guards and their rights being, uh, you know, curtailed like that.
और उनके अधिकार छीने जा रहे थे। और वे ये भी कह सकते थे कि व्यापारिक महत्व वाले देवदार के पेड़ों में अंग्रेज़ की अधिक रुचि थी, जबकि ग्रामीण लोग ओक के पेड़ चाहते थे, जिनसे अच्छा चारा प्राप्त होता था।
And uh, and they, they could also see that, you know, the, the British were more interested in the commercial pine trees, whereas the villagers wanted the oak trees, which give good fodder.
तो ग्रामीणों ने कहा कि अगर तुम ऐसा करोगे तो हम तुम्हारे इन देवदार के वनों में आग लगा देंगे।
And uh, so they said, okay, if you're going to do this, we, we are going to set, set your pine forest on fire.
ऐसे अपवाद देश के विभिन्न हिस्सों में अलग अलग प्रकार से घटित हुए। उदाहरण के लिए झारखंड में अंग्रेज़ों ने बिरसा मुंडा विद्रोह को कुचल दिया। हालाँकि उन्होंने महसूस किया कि वे इस तरह से वनाच्छादित भूभाग को कभी भी नियंत्रित नहीं कर पाएँगे और इसलिए छोटा नागपुर टेनेंसी अधिनियम बनाया गया, जिसके अंतर्गत उन्होंने समुदायों को उनके अपने तरीकों के अनुसार वनों का प्रबंधन करने के लिए कुछ विशेष अधिकार प्रदान किए। हालाँकि पश्चिमी घाटों में विरोध प्रदर्शन ज़्यादा हिंसक नहीं रहे, लेकिन विरोध प्रदर्शन बहुत ही संगठित प्रकार से हुए, क्योंकि वे काफ़ी शिक्षित समुदाय से थे और कानूनी प्रणाली तक उनकी अपेक्षाकृत अधिक पहुँच थी। इस अधिग्रहण के खिलाफ काफ़ी विरोध प्रदर्शन हुए और इनसे समुदायों को लाभ भी मिला।
अंग्रेज़ों ने कुछ प्रकार की खेती की जमीनों पर स्वामित्व रखने वाले किसानों को उनकी ज़रूरतें पूरा करने के लिए वन भूमि तक भी पहुँच हासिल करने के लिए व्यक्तिगत विशेषाधिकारों के रूप में कुछ रियायतें दी। किसानों ने इस बारे में कुछ मज़बूत तर्क प्रस्तुत किए कि कृषि की उत्पादकता और इसके कारण कृषि भूमि से अंग्रेज़ों को प्राप्त होने वाला राजस्व वन उपज तक उनकी पहुँच पर निर्भर करेगा, जो कृषि उत्पादकता में भूमिका निभाती है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि परिदृश्य में बहुत कुछ चल रहा था, जहाँ छोटे भागों में इन विरोधों के कारण जो कुछ स्थानीय समुदायों की ओर से किए गए थे, कुछ रियायतें दी गई, लेकिन कुल मिलाकर वन राज्य के नियंत्रण में ही रहे।
कुमाऊं और छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट में वन पंचायत प्रणाली स्थानीय समुदायों और उस वक्त की औपनिवेशिक सरकार के बीच बातचीत के बाद अस्तित्व में आई। उन्होंने वनों पर समुदायों के कई ऐतिहासिक और पारंपरिक अधिकारों, जैसे कि वनों की कटाई, उत्पादों और मवेशियों को चराने के उनके अधिकार को सरकारों के जंगलों पर साधारण नियंत्रण के अपवाद के रूप में मान्यता दी। आइए अब समझते हैं कि स्वतंत्र भारत की सरकारों के साथ इन समुदायों ने अपने अधिकारों के लिए कैसे बातचीत की। इन सभी बातचीतों का एक ही मकसद था, सरकारों के नियंत्रण वाले क्षेत्र का तेज़ी से विस्तार है। सरकार की प्राथमिकता उत्पादक वनों को विकसित करना था, जो राष्ट्रीय लक्ष्यों के लिए तैयार किए जा सकते थे। कई मामलों में सरकार द्वारा भारतीय वन अधिनियम के अनुचित उपयोग से पुनर्वास किए बिना सामुदायिक ज़मीन और गाँवों के जंगलों का अधिग्रहण करने की आलोचना हुई। हम अगले व्याख्यान में जानेंगे कि स्वतंत्र भारत में आदिवासियों की भूमि को नए संविधान के तहत संरक्षण मिलने जैसे भूमि अधिग्रहण के कानूनी संदर्भ किस तरह बदल गए थे। जब क्षेत्रों को आरक्षित या संरक्षित जंगलों के रूप में चिन्हित किया गया तो किस तरह सदियों से ऐतिहासिक रूप से इन जंगलों में या आसपास के क्षेत्रों में रहने वाले लोग अतिक्रमण करने वाले घोषित कर दिए गए। हमने इस इकाई के पिछले व्याख्यानों में जिन कानूनों के बारे में जाना, उनका उपयोग अक्सर अनुचित तरीके से किया जाता था। इनके तहत जंगलों में रहने वाले लोगों की उपस्थिति और वन संसाधनों के उपयोग को अपराध माना जाता था।
आपने देखा कि 1970 के दशक में चिपको मूवमेंट या आंदोलन हुआ था। एक अर्थ में इसने ये कहते हुए उस समस्या को पुनर्जीवित किया कि हमारे वन जो चले गए, वे हमारे पास वापस नहीं आए। याद रखिए, केवल उत्तराखंड के कुमाऊं भाग में वन पंचायत समाधान किया गया था। वन पंचायतें गढ़वाल क्षेत्र में गठित नहीं की गई थी। चिपको आंदोलन मध्य गढ़वाल वाले क्षेत्र में चला, जहाँ स्थानीय समुदाय ने लकड़ी से निर्मित उत्पादों के निर्माण के लिए एक सहकारी समिति स्थापित की थी।
हालाँकि यह अनुबंध मैदानी इलाकों के लकड़ी के एक ठेकेदार को दिया गया था, लेकिन जब ठेकेदार पेड़ काटने आया तो लोगों ने ये कहते हुए आपत्ति की कि जब हम अपने छोटे पैमाने के उद्योगों को चलाने के लिए अपने वनों तक पहुँच का आग्रह कर रहे हैं तो वह हमारे पेड़ों को अपने मुनाफे के लिए कैसे काट सकता है? और इसलिए एक अर्थ में चिपको आंदोलन केवल पेड़ों को बचाने के लिए उनसे चिपक जाने से संबंधित नहीं था, क्योंकि पेड़ों की पूजा की जाती है, वे सौंदर्य वृद्धि करते हैं यह धार्मिक चेतना का भाग है। वनों का महत्व लोगों की आजीविका संबंधी ज़रूरतों के लिए था और लोग अपनी आजीविका की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक संसाधन के रूप में अपने वनों पर अधिक नियंत्रण और वनों तक अधिक पहुँच की मांग कर रहे थे। हालाँकि इस चिपको आंदोलन पर राज्य की प्रतिक्रिया एक निश्चित ऊंचाई से ऊपर पेड़ों की कटाई रोकने के लिए अधिक कठोर वन संरक्षण अधिनियम की स्थापना और फिर 1980 के दशक में एक वन संरक्षण अधिनियम पारित करने के रूप में थी, क्योंकि चिपको आंदोलन केवल वन संरक्षण के लिए था और यह धारणीय ढंग से प्रबंधित करने के लिए स्थानीय समुदायों को वन अधिकार स्थानांतरित न करने और इसका उपयोग उनकी आजीविका के लिए न करने के बारे में था। एक प्रकार से चिपको आंदोलन द्वारा उठाए गए मौलिक प्रश्नों का उत्तर कभी नहीं दिया गया। वन संरक्षण को लक्ष्य के रूप में देखा गया था, जो निर्वनीकरण की गति को कम करने, उदाहरण के लिए कृषि हेतु वन भूमि के हस्तांतरण की गति को कम करने के लिए था। लेकिन संसाधन के रूप में वनों तक पहुँच की मांग करने वाले लोगों पर विचार नहीं किया गया और उस संसाधन को नियंत्रित करने के लिए उनको अनुमति देने की बजाय राज्य के वन विभाग को राजस्व उद्देश्यों के लिए इनका उपयोग करने की अनुमति दे दी गई।
वन निवास समुदायों की बढ़ती आबादी और उनके पास जंगलों के प्रबंधन और सुरक्षा जंगलों में कोई हिस्सेदारी न होने से वे वन उत्पादों के बिना अपनी अपनी जरूरतों को पूरा नहीं कर सकते थे। नतीजतन सन 1970 में उनके वन प्रशासन से झगड़े होने लगे। लेकिन इसी समय एक महत्वपूर्ण पड़ाव आया, राज्य की आधिकारिक नीति जिसमें कस्टोडियल फॉरेस्ट्री यानी स्थानीय लोगों को जंगल की देखरेख में हिस्सेदारी मिली।
एक ओर वन्यजीव संरक्षण अधिनियम अस्तित्व में आया। जैसा कि हमने इस पाठ्यक्रम के पहले इकाई में सीखा है, कई वन्यजीव संरक्षणवादियों का मानना है कि वन्य जीवों के संरक्षण के लिए सबसे अच्छा तरीका है एक ऐसा स्थान तैयार किया जाए जिसका कोई उल्लंघन न करे। वह जगह जिसमें इंसान और इंसानी गतिविधियों को कानून से बाहर रखा गया हो। जैसा कि हमने पहले इस इकाई में सीखा है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ने एक ऐसा तरीका अपनाया है जिसमें जंगल के अंदर और आसपास रहने वाले लोगों द्वारा वनों के उपयोग पर प्रतिबंध आवश्यक है।
लेकिन राष्ट्रीय उद्यानों और वन्यजीव अभयारण्यों क्षेत्र घोषित करने के लिए इस कानून का उपयोग अक्सर ऐसे क्षेत्रों पर लोगों के वर्षों से चले आ रहे परंपरागत अधिकारों को समाप्त करने के लिए होता है। जैसा कि हमने इस पाठ्यक्रम के पहले व्याख्यान में चर्चा की थी, संरक्षण के इस मॉडल के कारण, जिसे संरक्षित क्षेत्र मॉडल के रूप में जाना जाता है, इन वन क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को भारी कीमत चुकानी पड़ती है। लगभग उसी समय एक संवैधानिक संशोधन के माध्यम से वनों के विषय को संविधान की समवर्ती लगभग उसी समय एक संवैधानिक संशोधन के माध्यम से वनों के विषय को संविधान की समवर्ती सूची में रख दिया गया था। इसका मतलब यह था कि भले ही केंद्र और राज्य सरकारें जंगलों पर कानून बना सकती हैं, लेकिन संघर्ष के मामले में केंद्रीय कानून राज्य के कानून पर हावी होगा। केंद्र सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम को पारित करने के लिए अपनी नई शक्तियों का उपयोग किया। यह कानून, जैसा कि हमने सीखा है, गैर वन उद्देश्यों के लिए वन भूमि के उपयोग के लिए लोगों को एक प्रक्रिया से गुजरना ज़रूरी है। इस कानून का सख्ती से पालन का मतलब था कि भले ही सरकारें उन क्षेत्रों में रहने वाले समुदायों को आरक्षित या संरक्षित घोषित करके उपयोग की कानूनी इजाज़त देना चाहती हों तो भी उन्हें एक प्रक्रिया का पालन करना ज़रूरी है। यहाँ तक कि पहले से मौजूद अधिकारों को मान्यता देने की किसी भी प्रक्रिया को भी इस कानूनी बाधा को पार करना ज़रूरी था, क्योंकि इसे जंगल का गैर वन कार्यों में उपयोग माना गया। वहीं दूसरी ओर समाज और कुछ राज्य सरकारों का यह मानना था कि यदि उजड़े वनों को फिर से बहाल करना है तो स्थानीय लोगों को कुछ वनोपज में हिस्सेदारी जैसा कुछ आर्थिक प्रोत्साहन दिया जाए तो वे इस काम में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। सन उन्नीस सौ सतासी में केंद्रीय वानिकी बोर्ड की बैठक में प्रधानमंत्री के संबोधन ने वन संरक्षण और प्रबंधन में लोगों की प्रभावी भागीदारी की आवश्यकता पर बल दिया। उस बैठक में अन्य बातों के अलावा यह भी हल निकाला गया कि वनों और पारिस्थितिक संतुलन की बहाली के लिए हरेक ग्राम पंचायतों या ऐसी अन्य निकायों की पूर्ण भागीदारी के साथ योजना बनाई जाएगी और उसे कार्यान्वित जाएगा। सन 1988 की वन नीति इसी संदर्भ में प्रस्तुत हुई। पर्यावरणीय स्थिरता का रखरखाव और पारिस्थितिक संतुलन, मिट्टी और जल संरक्षण की बहाली, प्राकृतिक विरासत और आनुवंशिक संसाधनों का संरक्षण, पर्याप्त रूप से वन या वृक्षों की संख्या बढ़ाना 33 प्रतिशत भूमि पर और छियासठ पर। पहले स्थानीय और फिर राष्ट्रीय ज़रूरतों को पूरा करने के लिए वन की उत्पादकता बढ़ाना, वन और वृक्षाच्छादन बढ़ाने और संरक्षित करने के लिए बड़े पैमाने पर लोगों में अभियान चलाना तथा इन प्रमुख उद्देश्यों से आर्थिक लाभ प्राप्त हो सके इसके लिए सहायता करना। इस नीति में कहा गया है कि वन क्षेत्रों में परंपरागत अधिकारों और रियायतों के धारकों को वनों के संरक्षण और विकास के साथ खुद को वनों के संरक्षण और विकास के लिए जिनसे वे लाभ प्राप्त करते हैं, पहचानने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। वनों से अधिकार और रियायतें प्राथमिक रूप से वन क्षेत्रों और आसपास रहने वाले समुदायों, विशेष रूप से जनजातीय समुदायों के मूल उपयोग के लिए होनी चाहिए। इसमें यह भी कहा गया कि जंगलों के भीतर और आसपास रहने वाले आदिवासी और अन्य गरीबों का जीवन जंगलों के आसपास ही केंद्रित है। उनके द्वारा प्राप्त अधिकारों और रियायतों को पूरी तरह से संरक्षित किया जाना चाहिए। ईंधन की लकड़ी, चारा, लघु वनोपज और इमरती लकड़ी जैसी उनकी घरेलू आवश्यकताएँ पूरी करने वाली वनोपज पर उनका पहला हक होना चाहिए। इसके अलावा वन प्रबंधन के लिए जिम्मेदार वन निकास निगमों सहित सभी एजेंसियों का एक प्राथमिक कार्य आदिवासी लोगों को वनों के संरक्षण, उनकी बहाली और विकास से जोड़ना और वनों और आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों को लाभकारी रोज़गार प्रदान करना है। इस नीति के बाद सन 1990 में पर्यावरण और वन मंत्रालय ने एक उपयुक्त उच्च स्तरीय संगठन के माध्यम से वन संरक्षण और प्रबंधन में लोगों की भागीदारी के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए। इस नीति में एक ऐसी प्रक्रिया पर ज़ोर दिया ताकि लोगों को लाभ मिल सके और उन्हें वनोपज से शुद्ध बिक्री से हुई आय में भी हिस्सा मिल सके। संयुक्त वन प्रबंधन 1988 की राष्ट्रीय वन नीति के संदर्भ में एक महत्वपूर्ण दृष्टिकोण और कार्यक्रम के रूप में उभर कर सामने आया। संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रमों के तहत राज्य के वन विभाग वनों की सुरक्षा और प्रबंधन के लिए वनों और आसपास के इलाकों के समुदायों का समर्थन करते हैं और वनों की लागत और लाभों को इनसे साझा करते हैं। इस नए भागीदारी प्रबंधन दृष्टिकोण का नतीजा यह हुआ कि दस्तावेजों में स्थानीय लोगों को निर्धारित वन क्षेत्रों में वन कर्मियों के बराबर सह प्रबंधकों की तरह दर्जा दिया गया। इससे यह बात सामने आई कि वनों का बराबरी से प्रबंधन और लाभ में हिस्सेदारी से ही वनोपज से स्थानीय जरूरतों को पूरा किया जा सकता है।
इससे वन विभाग के सामने चुनौती थी कि वे अपने रवैये में बदलाव लाएँ ताकि वे समुदाय को ज़रूरी सुविधाएँ मुहैया करवा सकें। उनकी नियोजन प्रक्रियाओं को सहभागी बनने के लिए विकसित होना था। उनके उद्देश्यों में वनों के कई उपयोगों को शामिल किया जाना था और उन्हें गैर इमारती लकड़ी वन उपज की पारिस्थितिक और आर्थिक भूमिका के बारे में उनकी समझ में सुधार करना था। स्थानीय संस्थानों को भी इसमें जिम्मेदारियाँ निभाना था। आंतरिक नियमों और परंपराओं को विकसित करना, लाभ वितरित करना, धन और बचत का प्रबंधन करना और विपणन और प्रसंस्करण उद्यमों को व्यवस्थित करना था। लेकिन इस दृष्टिकोण में कुछ मूलभूत समस्याएँ भी थीं।
आपने देखा कि 1990 के दशक में दानदाता एजेंसियों, विशेष रूप से ब्रिटिश डीएफआईडी द्वारा काफ़ी ज़ोर देने पर और फिर विश्व बैंक द्वारा भी काफ़ी प्रयास किए जाने पर संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम शुरू किया गया और वन क्षेत्र को ऋण देने के लिए संयुक्त वन प्रबंधन को एक शर्त बना दिया गया। इससे सरकार को पूरे देश में संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम लागू करना पड़ा। दुर्भाग्यवश जेएफएम कार्यक्रम को वन विभागों द्वारा सविकल्प के रूप में चुना गया। यह नियंत्रित सहभागी वानिकी थी, जिसमें सहभागिता की प्रकृति, सहभागिता का दायरा, लोगों के अधिकारों की सीमा आदि सब कुछ वन विभाग द्वारा नियंत्रित था। इसके लिए कोई वैधानिक समर्थन नहीं था और वन विभाग इस परिदृश्य में जो कुछ भी करना चाहता था, वह महज उसका एक विस्तार मात्र था। इसलिए इससे संबंधों में वास्तविक बदलाव नहीं हुए। और इस बीच आपने देखा कि गोडावर्मन मामले में उच्चतम न्यायालय ने परिदृश्य के विभिन्न मुद्दों पर आदेश पारित किए और वन संरक्षण अधिनियम लागू होने की सीमा के मूल प्रश्न से परे तक मामले पर विचार किया। न्यायालय द्वारा 2001 और 2002 में फरवरी में किए गए एक विशेष अवलोकन के परिणाम स्वरूप पर्यावरण और वन मंत्रालय ने वनवासियों को उस भूमि से बेदखल करना शुरू करने के लिए वन विभाग से कहा, जो कि कथित रूप से अतिक्रमित भूमि मान ली गई थी। और इससे बेदखली की एक पूरी श्रृंखला शुरू हो गई थी, जिसकी प्रतिक्रिया में अतिक्रमणकारियों द्वारा उनके खिलाफ इस तरह की कार्रवाई के विरोध में जमीनी स्तर पर विरोध प्रदर्शनों की एक पूरी श्रृंखला देखी गई। अतः इस प्रकार का अतिक्रमण का प्रश्न जो बहुत लंबे समय से अनदेखा या उपेक्षित किया गया था, ये 2000 के दशक में उनको बेदखल किए जाने के अत्यंत सशक्त अभियान के कारण फिर से बहस में आ गया।
संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रमों ने उन समुदायों की समस्या को सीधे तौर पर नहीं सुलझाया जो उसी भूमि पर खुद को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे थे या जिस पर वे ऐतिहासिक रूप से रहते आए थे। इन कार्यक्रमों से उन्होंने भूमि पर अपने अधिकारों या वन संसाधनों के अपने अधिकारों में स्थायी रूप से सुधार नहीं किया या जंगलों के प्रबंधन के लिए अपने किसी भी पारंपरिक संस्थानों को कानूनी मान्यता नहीं दी।
संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रमों के शुरू होने लगभग दो दशकों के बावजूद सन 2000 के दशक की शुरुआत में ये मुद्दे एक बार फिर सामने आए। सन 1990 के दशक में उच्चतम न्यायालय के हस्तक्षेप के बाद वन संरक्षण अधिनियम और सख्ती से लागू किया गया। वह और भी कठोर हो गया। यहाँ तक कि भूमि का शब्दार्थ केवल वन शब्द के अर्थ शब्दकोश में अब केवल जंगल को केवल गैर वन उद्देश्य के लिए परिवर्तित किया जा सकता था। इससे उन भूमि पर रहने वाले और खेती करने वाले लाखों लोगों के अधिकारों पर असर पड़ा। उच्चतम न्यायालय के एक फैसले के बाद केंद्रीय पर्यावरण और वन मंत्रालय ने देश के कई हिस्सों में जंगलों से उन लोगों की जबरन बेदखली की कार्रवाई को रोक दिया, जिनको पहले सरकार ने अतिक्रमणकारी करार दिया था।
Two, um, an application was filed in the Supreme Court by the then amicus curiae in the forest, actually the Godavarman.
2002 में वन मामले में तत्कालीन न्यायापेक्षी द्वारा उच्चतम न्यायालय में एक आवेदन दायर किया गया था, जो गोडावर्मन मामला था।
In that application, the amicus said there are a lot of encroachments in forest areas, these removed.
और उस आवेदन में न्यायापेक्षी ने कहा कि वन क्षेत्रों में बड़ी संख्या में अतिक्रमण हुए थे और उन अतिक्रमणों को हटाए जाने की आवश्यकता थी।
And uh, the one of the sought was the disposal of regularization of encroachments should be stopped. While issuing the notice on the application of the amicus, the Supreme Court had also directed uh, there would be an interim stay in terms of which basically the court
और उसने एक यह प्रार्थना की कि अतिक्रमणों के नियमितीकरण के इस प्रक्रिया को रोका जाना चाहिए। दुर्भाग्य से आवेदन पर नोटिस जारी करते समय उच्चतम न्यायालय ने यह भी निर्देश दे दिया कि प्रार्थना ए पर अंतरिम रोक रहेगी।
is that there would be a stay on regularization of encroachments, and it was an interim stay the court wanted to hear
यदि आप इसकी व्याख्या करें तो पाएँगे कि न्यायालय मूलतः यह कह रहा था कि अतिक्रमण के नियमितीकरण पर रोक रहेगी। मेरा मानना है कि न्यायालय अन्य पक्षों की सुनवाई करना चाहती थी और इस मसले पर कुछ विस्तार से परीक्षण करना चाहता था।
What really is is the uh, the relationship of the continues to be even today with the state, which is that the state completely misrepresented and
वास्तव में जो कुछ हुआ, वह आज भी राज्य से आदिवासी समुदायों और वनवासी समुदायों के मौजूद संबंध का लक्षण है।
thinking that it and what be an order of
राज्य ने उच्चतम न्यायालय के इस आदेश को एकदम अलग तरह से निरूपित करते हुए इसकी एकदम गलत व्याख्या की और इसे बेदखली का आदेश माना।
actually the Environment and Forest to all the state governments, saying that the Supreme Court has directed all
और वास्तव में केंद्रीय पर्यावरण और वन मंत्रालय ने यह कहते हुए सभी राज्य सरकारों को एक अधिसूचना जारी की कि उच्चतम न्यायालय ने ऐसा निर्देश दिया है कि सभी अतिक्रमणों को नौ महीने की अवधि के अंदर हटा दिया जाना चाहिए।
within a period of and tragically, the number of encroachments, in fact, running into lakhs in 150
और दुर्भाग्यपूर्ण ढंग से बहुत सारे अतिक्रमण जो वास्तव में लाखों में थे, उनको हटाते हुए लगभग एक लाख पचास हज़ार हेक्टेयर वन भूमि एक छोटी सी अवधि में ही खाली करा ली गई।
150,000 uh, of forest land evacuated in that uh, short period of time. And uh, uh, and these, these evictions took place in an extremely brutal manner. The forest department came with the police, came in with
और यह बेदखली बेहद क्रूर तरीके से की गई। पुलिस को साथ में लेकर वन विभाग के लोग हाथियों के साथ आए, लोगों के घरों को नष्ट कर दिया, उन्होंने उनकी फ़सलों में आग लगा दी, बहुत सारी क्रूरता की गई।
destroyed uh, people's homes, fire to their crops. Uh, there was a lot of brutality. People uh, were, you know, running away into the forest to escape the kind of brutality they were facing.
लोग इस क्रूरता से बचने के लिए वनों में भाग रहे थे और इसके फलस्वरूप देश भर के आदिवासी क्षेत्रों से विरोध की एक लहर उठ खड़ी हुई।
And obviously there was a surge of, of opposition to this from across the country, from across tribal areas in the country.
और उसी समय है कि देश में अलग अलग कई प्रकार के जनजातीय अधिकार आंदोलन और वन अधिकार आंदोलन उठ खड़े हुए, जो आपस में जुड़े नहीं थे और तब तक एक दूसरे से काफ़ी हद तक पृथक थे, जिन्होंने बाद में एकजुट होकर एक संघ बनाया और यह मांग करनी शुरू की कि कानून में बदलाव होना चाहिए और यहाँ वहाँ परिपत्र जारी करते हुए वन नीति में बदलाव करने की गतिविधियाँ कारगर नहीं होंगी।
And it's at that point in time that many different discrete movements, forest rights movements in the country, who had until now been pretty much they came together to form a federation and in a really united manner demanding that there has to be a change in the law. And these, you know, uh, little uh, fragmentary approaches of having one circular here and one change in the national pol- forest policy there, these things are not going to work.
हमें कानूनी बदलावों की ज़रूरत है।
We need statutory changes.
And uh, some evictions started in some states, and there were massive protests, you know, in states.
इसलिए कुछ राज्यों में बेदखली की कुछ गतिविधियाँ शुरू हो गई थी और लगभग सभी जगहों पर बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन हुए, जिसके कारण सभी प्रकार के ज़मीनी आंदोलन एकजुट होते गए और विरोध प्रदर्शन करते हुए दिल्ली में बैठक की गई।
Led to all kinds of uh, grassroots movements coming meeting in Delhi, and uh, this was around 2003, you know, started later in 2002 evictions, and uh, uh, then together
और यह 2003 के आसपास हुआ। और फिर ऐसे लोग आगे आए जो वन कानूनों आदि से परिचित थे, जिनमें मेरे जैसे लोग शामिल थे। और फिर ऐसे लोग आगे आए जो पहले से ही बेदखली को रोकने की दिशा में काम कर रहे थे।
familiar laws, including people like me, and it brought people who had already been involved
प्रदीप प्रभु जैसे लोग, जिन्होंने बेदखली के खिलाफ पहले महाराष्ट्र में विरोध किया था और महाराष्ट्र सरकार से कुछ आदेश पारित कराए थे।
preventing evictions and all in Maharashtra had already earlier federation order from the Maharashtra.
तो फिर इस तरह हम सब एकजुट हुए और इससे मेरे जैसे व्यक्ति जो संयुक्त वन प्रबंधन पर काम कर रहे थे, सामने आए, जो कि इससे पहले नहीं हुआ था।
We all came together. Uh, this also was like me working on joint forest management WWF, I was completely unaware
1990 में एमओईएफ द्वारा जारी किए गए आदेशों से मैं पूरी तरह से अनजान थी, जिसमें 1980 से पहले के अतिक्रमण को नियमित करने के बारे में बात की गई थी।
orders
इसलिए बताना चाहूँगी कि इसमें इस बारे में बात की गई थी कि उन क्षेत्रों में अधिकारों को कोई मान्यता नहीं दी जा रही है जहाँ उचित सेटलमेंट नहीं किए गए थे।
by the MOE which talked about land about you know rights not having been
और कई अन्य आदेश अनेक वन गाँवों को राजस्व गाँवों में बदल रहे थे।
recognized, settlements had been done, and a number of other orders, orders villages into revenue villages, and all of us you know, we GFM, aware about the
और हम इन सब बारे में पूरी तरह से अनजान थे। हम अनेक वर्षों से जेएफएम पे काम कर रहे थे और हमें अधिकारों से संबंधित इन चीज़ों की जानकारी नहीं थी। इसलिए तब पहली मांग यही थी कि इन आदेशों को लागू किया जाए।
demand was that these orders should be implemented.
अतिक्रमण के खिलाफ सरकार की कार्रवाई से देश भर के वनवासी समुदाय और अधिक एकजुट हो गए और अपने लिए और वे जिस ज़मीन का उपयोग करते और जिस पर सदियों से रहते आ रहे थे, उसके लिए और अधिक सुरक्षित अधिकारों की मांग करने के लिए विरोध करने लगे। उनकी मांगें न केवल व्यवस्थित खेती के तहत भूमि पर अधिकारों की कानूनी मान्यता के लिए थीं, बल्कि वन संसाधनों पर उनके अधिकारों और शासन के लिए अपने पारंपरिक संस्थानों के सशक्तिकरण के लिए थीं। इसके कारण एक महत्वपूर्ण कानून वन अधिकार अधिनियम पारित हुआ।
Well, you know, I think the unique thing about the FRA was that
वैसे मेरे विचार में एफआरए में अनूठी बात ये थी कि यह कई क्षेत्रीय या राज्य आधारित आंदोलनों से उत्पन्न हुआ था, जो इतिहास में पहली बार एक राष्ट्रीय मंच पर एकजुट हुए थे।
it was born of many regional or state-based movements which came together under a national platform for the first time ever. You know, you've had struggles before.
आपने पहले भी संघर्ष किया।
They were like there was a big struggle in Andhra Pradesh, big struggle in Uttarakhand, a big struggle in uh, Chhattisgarh, different places, but they were, they remained localized.
आंध्र प्रदेश में एक बड़ा संघर्ष हुआ था, उत्तराखंड में एक बड़ा संघर्ष हुआ था, छत्तीसगढ़ में एक बड़ा संघर्ष हुआ था, अलग अलग जगहों पर, लेकिन वे स्थानीय बने रहे और ऐसा पहली बार हुआ जब ये मसले राष्ट्रीय स्तर पर सामने आए।
And this was for the very first time ever that these issues came up at the national level.
लेकिन इसके अनेक प्रकार से, जैसे जिस तरह से कानून का मसौदा तैयार किया गया था,
So in lots of ways, uh, uh, you know, they weren't, the, the way the law was drafted, you know, the decision was taken in uh,
आपको पता है, इसका फैसला जनवरी 2005 में किया गया और हमने वास्तव में एक महीने के अंदर ही इसका प्रारूप तैयार कर लिया।
we actually had a draft ready within a month.
अतिक्रमणकारी कौन है? साधारण भाषा में एक अतिक्रमण करने वाला वह व्यक्ति है जो बिना किसी कानूनी अधिकार के अधिकारों का उपयोग ऐसे करता है जैसे कि किसी भूमि पर कब्जा करने का अधिकार या उस भूमि पर खेती करने का अधिकार या उस भूमि पर उगने वाले पौधों से फ़सल का अधिकार। इस इकाई में पहले हमने सीखा कि कैसे लोग जिनके पास कभी वन भूमि में रहने और खेती करने के अधिकार थे, कानून की प्रक्रियाओं में असफलताओं के कारण उनके वे अधिकार छिन गए। इसलिए जब उन जमीनों पर उनका बंदोबस्त और खेती जारी रही तो उसे अतिक्रमण मान लिया गया। इस वीडियो में हमने सीखा कि जंगलों और उनके आसपास रहने वाले समुदायों ने सरकारों के साथ उन जंगलों में रहने और उनका उपयोग करने के अपने अधिकारों के लिए किस तरह समझौते किए हैं।
औपनिवेशिक काल के दौरान उनके आंदोलन ने भारत के विभिन्न क्षेत्रों में वनों का उपयोग करने के अपने कुछ अधिकारों को मान्यता दी। स्वतंत्र भारत में सन 1970 के दशक के संघर्षों के परिणाम स्वरूप 1988 की राष्ट्रीय वन नीति और संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम शुरू आया और 2000 के दशक में वन अधिकार अधिनियम पारित किया गया था। अगले दो व्याख्यानों में हम इस कानून और अन्य कानूनों के बारे में अधिक जानेंगे, जिनमें स्थानीय समुदायों को वनों के शासन में भागीदार होना आवश्यक है। इससे पहले कि हम इस वीडियो को समाप्त करें, हमारे विशेषज्ञों से एक संक्षिप्त टिप्पणी ले लेते हैं कि भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इस तरह की वार्ताएँ वास्तव में क्यों नहीं हुईं।
तो आप पूर्वोत्तर पर विचार करें तो पाएँगे कि उन समुदायों की आर्थिक स्थिति बहुत बेहतर है, क्योंकि संसाधनों पर उनका नियंत्रण है। संसाधन पर उनका नियंत्रण कभी समाप्त नहीं हुआ और निश्चित रूप से औपनिवेशिक काल की शुरुआत से, जबकि बड़े पैमाने पर ईसाई मिशनरी वहाँ गए, सरकार ने पूर्वोत्तर के विकास में काफ़ी निवेश किया है।
भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में वन निवास समुदायों ने वन भूमि और उत्पादन के अपने अधिकारों को कभी नहीं खोया। समुदायों ने उन अधिकारों का प्रयोग करना जारी रखा जो परंपरागत कानूनों के तहत थे, यहाँ तक कि उन्हें छठी अनुसूची के तहत भारत के संविधान का संरक्षण प्राप्त था। इन परंपरागत कानूनों के अपने आलोचक भी हैं, लेकिन ये आलोचनाएँ इस पाठ्यक्रम की विषय वस्तु नहीं हैं। धन्यवाद।